बॉलिवूड अक्टरस सारा अलिखान किसी ना किसी वज़े से सुर्ख्या बटोरती रहती है सोशल मीडिया पर भी सारा काफी आक्टिव रहती है हाली में सारा अलिखान ने केदारनाथ धाम से अपनी कुछ तस्वीरों को शेर किया है लेकिन अब केदारनाथ से ही उनकी कुछ और नई तस्वीरे वाइरल हुई है सोशल मीडिया पर जिससे रूमर सामने आ रही है कि सारा कॉंग्रेस नेता को डेट कर रही है कौन है सारा का नया प्यार आखिर किस के प्यार में दिवानी हो गई है सारा जिसको बना लिया है सारा ने बॉइफ्रेंड चलिए गाईज आपको बता देते है दरसल सारा लिखान कुछ समय पहले केदार नाध धाम दर्शन करने गई थी वहाँ से उन्होंने कुछ तस्वीरे शेयर की थी जिनमें वो पहाडियों में इंजॉय करती नजर आई थी कई तस्वीरों में उन्हें महादेव की आस्ता में लीन भी देखा गया था वही कॉंग्रेस नेता अर्जुन प्रताब बाजवा ने भी केदार नाध धाम से अपनी नई फोटोस को शेयर किया है खास बात यही कि इन तस्वीरों का बाग्राउंड सारा की तस्वीरों के बिलकुल जैसा है यानि की दोनों की जो तस्वीरे हैं उन दोनों की तस्वीरों का जो बाग्राउंड है वो काफी हद तक सेम है सारा अलिखान और कॉंग्रेस नेता अर्जुन प्रताब बाजवा की ये तस्वीरे सामने आने के बाद से ही ऐसी अफ़ाय फैल गई है कि ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं इस बीच सारा और कॉंग्रेस नेता की केदारना धाम में एक साथ पूजा करते तस्वीरे सामने आई हैं जो सोशल मीडिया पर तेजी से वारल हो रही है ऐसे में रेडिट पर एक यूजर ने लिखा क्या ये सारा के बॉइफरेंड है अब ऐसे में आप जानना चाते होंगे कि आखिरकार अर्जुन प्रताब बाजवा कौन है तो आपको बता देते हैं अर्जुन प्रताब बाजवा पंजाब में भारतिय जनता पार्टी के वाइस प्रेजिडेंट फते जंग सिंग बाजवा के बेटे हैं वो एक ट्रावलर है और राजुनीती में आने से पहले एक मॉडल भी थे वर्क फ्रेंट पर सारा अलिखान बहुत जल्द अनुराग बसु की फिल्म मेट्रो इन डिनो में भी सारा और अर्जुन प्रताब बाजवा की तरफ से अभी तक उनके रुलेशन्शिप स्टेटस पर कोई भी कमेंट सामने नहीं आया है कोई भी ऑफिशल अनाउंस्मेंट सामने नहीं आयी है लेकिन सोशल मीडिया पर जो लोग है वो लगातार इनकी तस्वीरों को कमप्यार करते हुए यही कहते नज़रा रहे हैं कि भाई इन दोनों की तस्वीरे तो बैग्राउंड वाइस बहुत ज़्यादा सिमिलर है और यकीनन यह दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं बहराल सच्चाई क्या है यह तो यह कपल ही बहतर बता सकता है कैसा लगा वीडियो क्या है आपकी राय जरूर बताईए इस वीडियो में इतना ही